हेलो बच्चों, welcome to PVR study. जैसा कि आपको पता है कि डेली आप इस समय कक्षा नौ की मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं शाम के टाइम, और जून में जो टाइम चल रहा है 2022 में वो है शाम को 6 बजे। एक्सरसाइज 13.6 आपका चैप्टर चल रहा है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। आज एक नया अभ्यास होगा बच्चों 13.6 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। उसके पहले साइड में लगा हुआ इंफॉर्मेशन देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, 2022 के लिए है फिलहाल ये। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन पर। उसके पहले आप कुछ इंपॉर्टेंट स्लाइड आ रही हैं, इन्हें ध्यान से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम क्वेश्चन पे चलेंगे। बहुत मस्त तरीके से हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ये क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो भाषा का कोई फर्क ना पड़े, आपको इफेक्ट ना पड़े, इसलिए हमने दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन करवाने का निश्चय किया है। हिंदी में हम आपको क्वेश्चन दिखाएंगे और उसको इंग्लिश में पढ़ेंगे और फिर आपको समझाएंगे, ठीक है। साथियों, कह रहा है कि एक बर्तन है, इसे मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ, क्वेश्चन सुन लीजिए इंग्लिश मीडियम वाले ध्यान से, हिंदी वाले देख लीजिए बगल में। क्वेश्चन सुनिएगा। कह रहा है the circumference of the base of a cylindrical vessel is 132 centimetre. Vessel मतलब बर्तन, B E S S E L, okay, and its height is 25 centimetre. How many litres of water can it hold if 1000 centimetre cube equal 1 litre? Okay, इनका कहने का ये मतलब है, एक बार मैं फिर पढ़ देता हूं। The circumference of the base of a cylindrical vessel, vessel मतलब बर्तन, B E S S E L, is 132 centimetre, यानी एक बेलनाकार बर्तन के जो आधार की परिधि है यानी सर्कमफ्रेंस है वो 132 सेंटीमीटर है और उसकी ऊंचाई 25 सेंटीमीटर है। तो इस बर्तन में कितने लीटर पानी भरा जा सकता है? सबसे पहले लिखो गिवन, मीन्स दिया है, लिखो फटाफट, लिखो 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 भाई गिवन। हिंदी में लिख लीजिए दिया है। क्या क्या दिया है बाबू यहाँ पर? ऊंचाई दिया गया है बर्तन की 25 सेंटीमीटर, आ, और क्या दिया भैया? परिधि दिया है ना, यानी सी दिया है, कहने का मतलब सर्कमफ्रेंस परिधि दिया है, यानी इसे हम सी से अभी के लिए लिख सकते हैं फिलहाल 132 सेंटीमीटर। ये क्या है? परिधि यानी सर्कमफ्रेंस। और इसमें कुछ दिया है? नहीं दिया है। आर हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि हम अगर बर्तन में लीटर पानी निकालेंगे, आयतन निकालेंगे तो हमें रेडियस चाहिए। रेडियस कैसे निकलेगा ये हमें नहीं पता है। हम लिखेंगे अतः वृत्त की परिधि और देखो वृत्त काहे को लिख रहे हैं अभी बता रहा हूँ, समझो। ये टू पाई आर होता है ना, देखो यहाँ पे समझो पहले। वृत्त की परिधि का है मैं लिख रहा हूँ। एक्चुअली ये बर्तन का इधर मैं आ, फिगर बनाऊंगा, पहले उसे देख लो फिर आपको क्लियर हो जाएगा मैं ऐसे क्यों बोल रहा हूँ। देखिए साथियों, ये जो बर्तन बन रहा है ना, जो आपको यहाँ पर देखो वृत्त के आकार का है ना, यहाँ पे समझो कैसे, नीचे जो है क्या है वो वृत्त के आकार का है ना, तो क्या करोगे इसमें, वृत्त की परिधि लगाओगे ना। देखिए मैं आपको यहाँ पर जो बताना चाहता था, उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे, तो इसलिए हमने लिखा वृत्त की परिधि, ठीक है। इसे आप लिख सकते हो बेलन के आधार की परिधि, तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। लिख लो चाहे तो बेलन, मैं साठ में लिख दे रहा हूँ, के आधार की परिधि, ठीक है। तो वो वृत्त के आकार की है तो टू पाई आर, ये वन थर्टी टू दिया है बेटा, तो ये हो जाएगा टू इंटू, इसका मान रख दो बाईस बटा सात इंटू आर, आर का मान हमें नहीं पता, निकालना है। अब इसको हम हल करेंगे, इधर आएगा क्रॉस मल्टीपल होगा, आप सबको पता है, तो ये वन थर्टी टू ऐसे रहेगा, हाँ, इसका तिरछा गुणा इसमें होगा तो सेवन से हो जाएगा, इक्वल are इधर रहने दो, ये दोनों आ जाएंगे इधर भाग में हो जाएंगे, दो गुणे और आपका ये बाईस, ठीक है। आ, देखो बाबू भैया ये कट जाएगा बाईस से, बाईस से कम बाईस, देखो ये बाईस से कटेगा ग्यारह से कटेगा यार, कितने से कटेगा बोलो, बाईस तिया छाछठ, दो से काट दो पहले, पहले दो से काट दो, चलो इसको ऐसे रहने दो, दो से काटो, दो एक कम दो, और दो छंग बारह, दो छंग बारह, बाईस से काटो, बाईस तिया छाछठ, तीन सत्ते इक्कीस। फाइनल में आप बोल सकते हो कि इक्कीस इक्वल आर, यानी आर का जो मान है वो इक्कीस सेंटीमीटर आ गया। यहाँ से किसी को कोई डाउट? नो डाउट। चलो चाचा लिख लो, ये हो गया आपका रेडियस 21 सेंटीमीटर, ओके फाइनल। अब इसे आप नोट करो, देखो आप क्या करना है, अभी आंसर नहीं आया, हमें निकालना था इसका वॉल्यूम। अब लिखो, अब लिखो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, या लिखो बेलन का आयतन बराबर, लिखो फट से बेलन का आयतन बराबर, फार्मूला तो आप सबको पता है ना आयतन का, volume of cylinder pi r square h, okay. तो ठीक है, मान रखो पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान रेडियस ट्वेंटी वन आया है तो स्क्वायर है तो हम दो बार कर देंगे, हाइट ट्वेंटी फाइव है, सात से काट दो तीन आएगा, फाइनल में twenty two into three, twenty one into twenty five, इनका गुणा करोगे साथियों आप, मल्टीपल कर लो, चौंतीस हजार समथिंग आएगा, करके देखो चौंतीस हजार छः सौ पचास ना, ऐसे कुछ आएगा।
तो ये कितना आ गया, चौंतीस हज़ार छः सौ पचास सेंटीमीटर का क्यूब। क्योंकि हमें दिया है, क्या दिया यहाँ पे लिख लो, क्योंकि वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब बराबर वन लीटर, ये आपको दिया गया था शायद, इसलिए चौंतीस हज़ार छः सौ पचास सेंटीमीटर क्यूब इक्वल चौंतीस हज़ार छः सौ पचास को वन थाउजेंड से डिवाइड करोगे equal thirty four point six five litre आएगा। ये आपका फाइनल आंसर आएगा। उम्मीद है कि आप समझ गए और फट से इसे नोट करेंगे। मैं आपको कुछ सेकंड दे रहा हूँ, क्वेश्चन अभी साइड में लगा देता हूँ, रुके रहो। क्वेश्चन देखिए मैंने लगा दिया अच्छे तरीके से, अब आप इसे नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सोल्यूशन हो चुका है। किसी को कोई डाउट है तो बोलो। हो गया, आगे बढ़े। बच्चों देखो अभी ऊपर ये थोड़ा सा छुप रहा था, ये इसको देख लो, मैंने क्लियर कर दिया, अब कुछ नहीं छुप रहा है। चलो हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़िए, जल्दी करिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन मैं इंग्लिश में पढ़ूंगा, हिंदी में नीचे दिख रहा है। कह रहा the inner diameter of cylindrical wooden pipe is 24 centimetre and its outer diameter is 28 centimetre. The length of the pipe is 35 centimetre. Find the mass of the pipe. If 1 centimetre cube of wood has mass of 0.6 gram. यानी एक लकड़ी की बेलनाकार पाइप है और उसका आंतरिक व्यास 24 सेंटीमीटर है, बाहरी व्यास उसका 28 सेंटीमीटर है, पाइप की टोटल लंबाई 35 है, तो उसका द्रव्यमान मतलब भार ज्ञात कीजिए कितना वजन होगा। देखो कैसे है पाइप ये, आ, पाइप तो आप सभी ने देखा होगा भाई, जो लोग घर परिवार से बिलोंग करते हैं गांव देहात से, या शहर वाले भी देखते होंगे छत से पानी उतरता है ना, लेकिन ये लकड़ी की पाइप की बात कर रहा है तो लकड़ी की भी पाइप बन सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। ये आ, कुछ ऐसे पाइप में देखो बीच में होल होता है ना जिसमें पानी वानी निकलता है कुछ भी, तो भाई ये समझो कि इसके आंतरिक और बाहरी का क्या मतलब है। आंतरिक और बाहरी का मतलब यह है, पाइप अगर आप देखो उसमें अंदर में होल होता है जिसमें पानी निकलता है, ऊपर एकदम प्लेन होती है। तो अगर स्टील की पाइप है, लोहे की है, लकड़ी की है, कुछ भी है, उसकी एक मोटाई होती है ना, कहते हैं सस्ती वाली बड़ी हल्की पाइप है, महंगी वाली थोड़ा मोटी पाइप होती है। मोटा क्या होता है, उसकी चद्दर मोटी होती है ना, तो ये इसकी आंतरिक बात है, ठीक है। मान लो ये पाइप जो है इतनी मोटी है, बीच में देखो जितनी जगह जा रही है, ये मैं खींच रहा हूं ना, यहाँ देखो बीच में जितनी जगह जा रही है क्या है, उस पाइप की मोटाई है। मेरा हो सकता है सीधा ना गया हो फिलहाल, लेकिन आपको सीधा ही बनाना है। ये क्या है, ये उस पाइप की मोटाई है, ठीक है। जो मैंने डबल लाइन खींच दिया उसके बीच में जो जगह है वो क्या मोटाई है, समझो अब। तो इसका जो अंदर का ये चीज है, ये ये कितना है, 24 है, यही तो बोल रहा है ना। लेकिन अगर हम जो ये खींचे हैं, यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है, बाहरी की जो दोनों लाइन है यहाँ से शुरू करके भैया मेरे यहाँ लास्ट वाली लाइन तक जाए, लास्ट वाली तक, याद रखना। तो ये क्या है, ये 28 सेंटीमीटर है, समझ रहे हो? हम्म भाई पाइप है तो नीचे ऊपर हर जगह उतने मोटी होगी, ऐसा तो है नहीं किनारे ज्यादा मोटी, इतनी ढोलक हो जाएगी थोपड़ा भर का, और बीच में इतनी पतली सुट्टू भर का हो जाएगी, ऐसा तो होगी नहीं। तो पाइप है तो पाइप जैसे रहेगी, ठीक है, हो गया। आगे क्या कहता है, कह रहा है इसकी लंबाई दी गई है, इसका द्रव्यमान ज्ञात करना है, ठीक है, सिंपल है। अ, लिख लो, दिया है पाइप का आंतरिक व्यास बराबर 24 सेंटीमीटर, बाहरी व्यास बराबर 28 सेंटीमीटर। तो इस तरह से आप व्यास से आंतरिक त्रिज्या निकाल लोगे, बाहरी त्रिज्या निकाल लोगे। लिखो, देखिए यहाँ पे लिखिएगा, कुछ चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ, सुनिए। ये मैंने लिख तो दिया है फिलहाल। पाइप का आंतरिक व्यास यानी inner diameter 24 centimetre and inner radius equal 12 centimetre. So इसी तरह से आउटर डायमीटर कैपिटल डी में 28 centimetre, then outer radius capital R में 14 सेंटीमीटर। अब एक चीज समझिएगा, हमें जब पाइप का व्यास निकालना है ना, तो जैसे बोतल है ना, अगर इस बोतल का सॉरी हाँ रेडियस वॉल्यूम निकालना है, इसमें देखो इसका ये जो थर्मो स्टील है ये कुछ मोटा है ना, जहां मैं पकड़ रहा हूँ, ये जिस चीज़ का ये बना है इसकी मोटाई है ना आपकी। अगर हमें इसकी मोटाई निकालना है, इसका होल देखिएगा आगे से दिख रहा है ना आपको, इसमें छेद है ना, पानी अभी नीचे गिर जाएगा तो गंदा हो जाएगा, मतलब यहाँ पे भीग जाएगा। ये मोटा है ना कुछ, समझो। अगर हमें इसका वो निकालना है, क्या बोलते हैं, वॉल्यूम निकालना है, आयतन निकालना है, तो क्या करेंगे हम, ये अगर हम इसकी रेडियस नापें, ये डायमीटर नापें ऊपर से, तो बोतल के अंदर में जो होगा, अंदर में उसका कुछ अलग होगा, लेकिन अगर बोतल के बाहर का निकालेंगे तो कुछ ज्यादा होगा थोड़ा। क्यों? क्योंकि बोतल की जो मोटाई है अगर बाहर वाला निकालेंगे तो भी उसी में जुड़ जाएगी। तो अगर हमें सिर्फ बोतल का वॉल्यूम निकालना है तो हम बोतल के बाहरी वाले आयतन से आंतरिक आयतन को घटा देंगे, तो हमारे बोतल के इस मटेरियल, ये जिस चीज का ये बोतल बना है, एक प्रकार से उसका वॉल्यूम आ जाएगा। समझ रहे हो? तो वैसे इस पाइप वाले में करोगे, लिखो आ, पाइप का आयतन बराबर, पाइप का आयतन बराबर पाइप के बाहरी भाग का आयतन माइनस पाइप के आंतरिक भाग का आयतन, यानी volume of wooden pipe equal volume of outer pipe minus volume of inner pipe. हाँ ऐसे कुछ बोलेंगे इंग्लिश में, लिखो। देखिए जो लिखने वाली बात है मैंने इसको लिख दिया आपका टाइम बचाने के लिए, आप फटाफट इसको लिख लो। Volume of wooden pipe equal volume of outer pipe minus volume of inner pipe, ठीक है। आउटर मतलब बाहरी, इनर मतलब आंतरिक। तो देखो यहाँ पे समझो भाई, आउटर के लिए हमने कैपिटल आर माना था बाबू, तो पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि जो बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो इसमें कैपिटल आर करोगे आप, सॉरी अगर बाहरी है तो क्या कैपिटल आर, आंतरिक के लिए क्या करोगे ये स्मॉल एच स्मॉल आर, बस इसी में आपको सारे मान रख देने हैं, आपका आंसर आपके सामने दौड़ कर आ जाएगा। ये मान हम ऊपर ले चल के रखेंगे जिससे कि बेहतरीन तरीके से हल कर पाए, थोड़ा जगह मिल सके। आप इसे नोट कर लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद मैं इसका मान रख के इसको सोल्यूशन दिखा दूंगा, बस आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। जल्दी करिए बच्चों, देखो कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ बेटा, जल्दी लिखो। हाँ पवन सिंह कमेंट आ रहा तुम्हारा, सुमन तिवारी आ रहा है, सबका आ रहा है। बस इसी में आपको सारे मान रख देने, आपका आंसर दौड़ के आपके सामने आ जाएगा, सरपट आ जाएगा। इसमें देखो भैया पाई और एच कॉमन ले सकते हो आप, तो ये कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस स्मॉल आर का स्क्वायर बचेगा। इधर साइड पीछे बैक कर लो जगह है तो, पाई बाईस बटा सात, एच मतलब हाइट, हाइट इसकी कितना दी है ट्वेंटी एट, नहीं थर्टी फाइव दिया था ना भैया, कितना दिया था बाबू ये, ये थर्टी फाइव दिया था, तो ये आप रखोगे थर्टी फाइव इंटू, इसमें किसी को डाउट नहीं, कैपिटल आर ये आपका फोर्टीन आया था अगर आपने देखा होगा तो, माइनस स्मॉल आर ट्वेल्व आया था, ठीक है, सात पचे पैंतीस, तो बाईस का पाँच में गुणा कर लोगे तो पाँच दूना दस, दस ग्यारह, ठीक है, ये वन नाइन्टी सिक्स आएगा ना, और इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो वन फोर्टी फोर आएगा, ठीक है, ये एक सौ दस इंटू ये सिक्सटी टू के लगभग आएगा, क्या ऐसे कुछ आएगा, तो मल्टीपल करोगे सत्तावन बीस, पाँच हज़ार सात सौ बीस आएगा। ये सब सेंटीमीटर में था इसलिए सेंटीमीटर का क्यूब आएगा। लेकिन करना क्या था इसमें, हमें निकालना था वॉल्यूम, जो कि हमें लीटर में फाइंड करना होता प्राय, है ना, क्योंकि हमें निकालना है कि पानी, सॉरी हमें इसका भार निकालना था यार। हाँ देखो लिखो नीचे, चूंकि यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें दी गई थी, वन सेंटीमीटर क्यूब इक्वल zero point six gram, इतना क्या है ग्राम में है। लिखो फिर इसलिए, इसलिए पाँच हज़ार सात सौ बीस ग्राम बराबर, इसको आप इसी से गुणा कर दोगे, जीरो पॉइंट छः से क्या करोगे इसका मल्टीपल कर दोगे, तो आपका ये चौंतीस सौ बत्तीस, ये कितना आ जाएगा, ग्राम आ जाएगा, ये इसका भार है। लेकिन ये देखो हज़ार से ज़्यादा आ रहा है और एक किलोग्राम में ये, सॉरी एक केजी में एक हज़ार ग्राम होता है, तो इसको हम क्या करेंगे, केजी में चेंज कर लेंगे एक हज़ार से भाग करके, है ना। तो आप इसको केजी में कन्वर्ट करोगे बाबू तो thirty four point three two K G आएगा। ये कैसे आया नहीं समझ में आया तो मैं बता दूं, बोलो बता दूं कैसे आया। देखो सुनो, इधर साइड में समझ लो इसको, क्योंकि वन थाउजेंड ग्राम बराबर वन के जी, इसलिए चौंतीस सौ बत्तीस ग्राम बराबर चौंतीस सौ बत्तीस एक हज़ार से भाग करोगे, तीन अंक पे आपका क्या हो जाएगा भाई, इसमें एक जीरो भी था क्या, एक मिनट रुको, एक हज़ार से इसे भाग करना है, यहाँ पे देखो एक शून्य था, लास्ट में इसमें एक जीरो भी था क्या, नहीं यहाँ पे जीरो नहीं था। देखो इसमें लिखने का एक फ़ायदा ये हुआ कि बाबू ये इतना नहीं आएगा, इसे एक हज़ार से भाग करोगे, अच्छा हुआ लिखने का फ़ायदा मिला, ये फोर थ्री टू के जी आएगा, ये करेक्ट है, ठीक है, यहाँ जीरो नहीं था। ये तीन अंक पर दशमलव लगेगा तो three point four three two K G इतना आंसर आएगा। ये ग्राम है, पाइप का भार है, तीन किलो की लगभग पाइप है, साढ़े तीन किलो की, चौंतीस किलो पाइप थोड़ी हो जाएगी। लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, मैं आगे बढ़ता हूँ, क्वेश्चन दिखा देता हूँ, चलो रुको, क्वेश्चन मैं अब आपको दिखा दिया हूँ, इसका थंबनेल के लिए भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं साथी हमारे। डन, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं? नो डाउट। चलो देखिए क्वेश्चन आपको हिंदी में दिख रहा है, मैं इंग्लिश में पढ़ के सुना रहा हूँ, आप सुन लीजिए। कह रहा है soft drink is available in two packet. First a tin can with a rectangular base of length 5 centimetre and width 4 centimetre having a height of 15 centimetre. अगला सेकंड पार्ट इसमें क्या है, a plastic cylinder with a circular base of diameter 7 centimetre and height 10 centimetre, which container have greater capacity and by how much. समझ रहे हो, हिंदी में सामने दिख रहा है। देखिए इसमें सबसे पहले लिखेंगे जो दिया है। फर्स्ट वाले पार्ट में देखो बाबू क्या क्या दिया आपको, लेंथ दिया है, विड्थ दिया है एंड हाइट दिया है। तो आप इसमें सिंपल में आराम से वॉल्यूम निकाल लोगे। सबसे पहले आप इसका फिगर बनाओगे जो क्यूबाइड की तरह है। जैसे देखिए आप सबसे पहले इसमें स्क्वायर बनाओगे, स्क्वायर से आप क्यूबाइड बना लोगे, ऐसे लंबा वाला बनाना है, ठीक है। फिगर बना के मैं दिखा दूंगा, फिर हल करते रहना आप लोग साइड में। ये बन गया ना। अब क्या करोगे, इधर साइड में आ जाओ ऐसे, इसको खींच लो इधर साइड में, ये या आ, ये हो गया। इसमें देखिए क्या क्या कह रहा है, आप एक बार फिर से क्वेश्चन देखिए। लेंथ फाइव सेंटीमीटर है एंड विड्थ फोर सेंटीमीटर है, ओके। ऊंचाई इसकी फिफ्टीन सेंटीमीटर है। भाई साहब ये फिफ्टीन है चाचा, कितना है फिफ्टीन। और अगर इसकी हम लेंथ की बात करें तो लेंथ वंथ किधर को है, कुछ जना ही पड़ रहा है हमें। ये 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 पाँच सेंटीमीटर इधर वाला ना, इसी को मान लो, ये क्या है पाँच सेंटीमीटर। और ये आप चौड़ाई मान लो, और क्या मानोगे, चार सेंटीमीटर है। तो इसमें का फर्स्ट पार्ट पहले हल कर लीजिए, फिर सेकंड वाला कर लेंगे। चलिए इधर साइड में लिख दीजिए। आ, ये क्या है, क्यूबाइड है ना, रेक्टेंगुलर है एक प्रकार से ना, तो लिखिए वॉल्यूम ऑफ रेक्टेंगुलर टिन, या फिर हिंदी में लिख लीजिए आयताकार टिन के डिब्बे का आयतन बराबर, आयताकार टिन के डिब्बे का आयतन V बराबर एल बी एच। एल मतलब लेंथ, बी मतलब विड्थ एंड एच मतलब हाइट। तो एल कितना दिया है भाई, लेंथ कितना दिया फाइव, बी कितना दिया फोर, एच कितना दिया फिफ्टीन। पाँच चौका बीस, पंद्रह दूना तीस, यानी तीन सौ। ये सभी आपको सेंटीमीटर में दिए हैं, तो सेंटीमीटर का क्या हो जाएगा चाचा, क्यूब हो जाएगा बाबू, सेंटीमीटर क्यूब। नहीं दिख रहा है अभी मैं दिखा देता हूँ, डोंट वरी, बिल्कुल भी टेंशन मत लो। देखिए अब आपको दिख गया ना क्लियर, कोई डाउट नहीं ना। ये फर्स्ट पार्ट आपका हो गया। सेकंड पार्ट में क्या कहता है उसको मैं तुरंत दिखाऊंगा, इसे आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि हमारे पास जगह की कमी है अभी, तो इसको कर लीजिए, मैं सेकंड बना के दिखाता हूँ। फिर लास्ट में इसमें पूछा है किसकी धारिता अधिक है और कितनी अधिक है, वो हम ज्ञात कर लेंगे, आपको इसको याद रखना है बस। चलो जल्दी करो, नेक्स्ट सेकंड पार्ट देखिए, इसको भी क्लियर कर लीजिए क्या कह रहा है ये। इसमें हाइट दिया है टेन सेंटीमीटर एंड इसकी डायमीटर दिया है सेवन सेंटीमीटर। तो देखो बाबू ये डायमीटर दिया है मीन्स डी बराबर सेवन दिया है, आर बराबर सेवन अपॉइंट टू सेंटीमीटर हो जाएगा। चूंकि ये सिलेंडर है, लिख लो बेलनाकार डिब्बे का आयतन वी बराबर, बेलनाकार डिब्बे का आयतन वी बराबर पाई आर स्क्वायर एच, पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान रख दो यहाँ पर seven upon two into seven upon two into H का मान दस। इनको हल कर लीजिए, सेवन से सेवन कैंसिल, दो से ये कट गया पाँच, दो से इसको काट दो ग्यारह, ग्यारह सते सतहत्तर गुणे पाँच, तीन सौ पचासी सेंटीमीटर क्यूब।
बात पक्की? कह रहा था कि दोनों में से कौन से डिब्बे की धारिता अधिक है और कितनी? पहले वाले का साथी मेरे 300 सेंटीमीटर क्यूब आया था ना, आया था। दूसरे वाले का 385। तो अब नीचे आप लिखोगे, नीचे लिखोगे आ, उसका क्या नाम था, आयताकार ना, इसका बेलनाकार लिखो, बेलनाकार डिब्बे की, डिब्बे की धारिता अधिक है और 85 सेंटीमीटर क्यूब अधिक है। लिख लीजिए जल्दी से, हो गया डन। इसमें किसी को कोई डाउट है तो बोलो, पूरा लिख लीजिए, हो गया। लिख लीजिए, उतार लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे बस थोड़ी देर में। बच्चों इससे बड़ी क्लास तो आप लोग देखते नहीं हो भाई, तो आज का क्लास यहीं पे एंड होता है। अगली क्लास में हम अगला क्वेश्चन।